फ्रेंड्स, आजकल के जीवन में, भाग दौड़ वाले जीवन में खुश रहना बड़ा डिफिकल्ट हो चुका है। हर कोई परेशान है, हर एक को कोई ना कोई प्रॉब्लम आई खड़ी है। तो being happy is very difficult these days. जिसको पूछो वही कहता है मैं परेशान हूँ, मुझे बड़ी स्ट्रेस है, मेरा मन बड़ा परेशान है, कुछ ना कुछ हर एक को परेशानी है। अगर कोई खुश, happiness तो जैसे अलोप होती जा रही है, खुशी नजर ही नहीं आ रही लोगों की। तो हमारी जो सोल है उसकी कुछ ओरिजिनल नेचर है। Peace is the original nature of the soul, यानी कि हमारी सोल के अंदर पीस भी है, लव भी है, happiness भी है। ये है भगवान की तरफ से हमें ये तीन चीजें मिली हैं, लेकिन चूंकि हम इन तीनों चीजों का प्रयोग नहीं करते, डे टू डे लाइफ में इनको यूज नहीं करते, तो ये जैसे आपको बताया था ना, किचन के मसाले पीछे रह जाते हैं, तो उसी तरह से ये मसालों की तरह पीछे रह जाती हैं, इनको यूज नहीं करते, फिर हमें स्ट्रेस एंड एंग्जाइटी और इस तरह की डिफिकल्टीज हमारी लाइफ में आती हैं। तो हमने खुद को बोलना है I am peace, I am love, happiness is my property, I am very happy. यानी कि इस तरह के पॉजिटिव शब्द हमने रिपीट करने हैं, ये बार बार रिपीट करने हैं। जितनी बार बार हम रिपीट करेंगे तो ये रियलिटी बन जाएगा। फिर हमें अपने आप खुद ब खुद हमें लगेगा कि हाँ शांति है हमारे अंदर, हम भी खुश हैं। तो ये जो चीज है हमारी ओरिजिनल नेचर है जिसको ही हम भूल चुके हैं। तो इस ओरिजिनल नेचर को हमने इमर्ज करना है। तो जैसे जैसे रिपीट करेंगे तो वो रियलिटी बनता जाएगा। तो anything we repeat, anything we affirm becomes the reality, वो रियलिटी बन जाती है, असल बन जाती है। तो अगर हम पीस के ऑपोजिट शब्द बोलते हैं, पीस के ऑपोजिट आपको पता ही होगा कि उससे विपरीत शब्द जो बोलते हैं, क्योंकि उन शब्दों का मुंह पर भी नाम, जुबान पर भी नाम ज्यादा नहीं आना चाहिए। अगर ऑपोजिट वर्ड बोलते हैं तो हमें फियर आएगा एंड एंग्जाइटी आएगी और डिप्रेशन आएगा। इसलिए ऑपोजिट वर्ड्स को हमने यूज नहीं करना। तो एक मंत्र की तरह इनको बोलना है, I am love, I am peace, happiness is my property. तो हमारा माइंड, अगर हमारा माइंड जो है डिस्टर्ब्ड पोजीशन में है, यानी कि माइंड जल्दी जल्दी फ्लक्चुएट हो जाता है, माइंड के अंदर परेशानी है, डिस्टर्बेंस है, और फ्यूचर के बारे में सोचता रहता है या पास्ट के बारे में सोचता रहता है, तो जो माइंड जो है डिस्टर्ब माइंड माना जाएगा, तो उसमें फ्लक्चुएटिंग होती रहेगी। अगर माइंड आप, आपका स्टेबल है, शांत हो, खुश हो, कोई भी सिचुएशन आपको इतना ज़्यादा डिस्टर्ब नहीं करती, तो आपकी जो माइंड है ये स्वस्थ है, ये डिजीज नहीं है, इसे कोई बीमारी नहीं लगी हुई। तो इसलिए अपने माइंड को स्वस्थ रखना है और happiness को क्रिएट करना है, क्योंकि happiness को कहीं हमने बाहर से नहीं लेकर आना, ये हमारे अंदर ही है। ये तीनों चीजें हमें गुण भगवान ने देकर भेजा है, happiness, पीस, लव, ये ओरिजिनल क्वालिटी है हमारी सोल की। तो इस क्वालिटी को हमने इमर्ज करना है। इसलिए अपने माइंड को डे टू डे इस क्लटर को साफ करते जाएं। जो जो रास्ते में मुश्किलें, जो जो आपको डिप्रेशन, एंग्जाइटी या कुछ बुरे थॉट्स, negative thoughts आते हैं, इनको साथ साथ में क्लीन करते जाएं, ताकि यहाँ से आपका माइंड जो है स्वस्थ रहे और आप अच्छे तरीके से अपना जीवन ब्यूटीफुल तरीके से बिता सके। तो फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो कैसे लगी कि मन को किस तरीके से रखना है, मन को हमने अगर happiness से रखना है तो इसमें फ्लक्चुएटिंग नहीं होनी चाहिए, उसमें ना ज़्यादा फ्यूचर का सोचना चाहिए, ना ज़्यादा पास्ट का सोचना चाहिए, ना डिस्टर्ब थॉट, ना negative thoughts आनी चाहिए। तो पॉजिटिव सोचने से मन जो है हेल्दी बनेगा, नहीं तो डिजीज्ड सोल हमारी रहेगी। तो फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो कैसी लगी आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना और वीडियो को शेयर भी करना, और मुझे आपके कमेंट्स का इंतजार रहेगा। तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर देंगे तो अच्छा लगेगा। शुक्रिया फ्रेंड्स।